Hello friends, आपका laptop भी slow चलता हो या laptop की speed slow हो तो ये वीडियो काफी useful रहने वाला है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले laptop को boost की speed दे सकते हैं means आपका laptop एकदम full speed से work करेगा जिस भी चीज को आपको open करना within second open हो तो चलिए वीडियो को start करते हैं सबसे पहले आपको अपने desktop पर आ जाना है और यहां पर window प्लस आर की की को प्रेस करना है then उसके बाद यहां पर आपको search करना है temp then enter करना है इससे आपके laptop में जितनी भी temporary file होगी सारी open हो जाएगी मेरे पास काफी कम temporary file है क्योंकि मैं इसे delete कर देता हूँ तो control ले करिएगा and then delete की को प्रेस करिएगा then यहां से आपको सारी चीज फाइल डिलिट करनी है मैंने कर चुका हूँ already then ठीक है यह पूरा आपका clean हो जाएगा temporary file then उसके बाद फिर से again हमें desktop प्रेस्टोप प्रेस करके यहां पर लिखना है आपको percent temp देख सकते हैं आप and then enter की प्रेस करिएगा then उसके बाद आपको यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर काफी सारे folders available हैं इसे भी आपको डुलिट करना है control पर से डिलेट मींस यह सारे temporary folders हैं आप इसने डिलेट भी कर देंगे तो आपके laptop पर कोई दिक्कत नहीं होगी मींस आप इसे डिलेट कर दीजेगा इससे आपके laptop की सारी temporary files delete हो जाएगी देन उसके बाद अगीन हमें desktop देन उसके बाद हमें विंडो और अगें प्रेस करना है देन यहां पर लिखना है आपको पी आरी एफी टी प्रिफेट देन एंटर की प्रेस करिएगा यहां पेक अलाओ का अलाओ करने के लिए बोलेगा देन गंटिन्यू कर उसे से में control प्रसेद अब की करिएगा डिलेट एंटर है यह आपका क्लियर हो गया देन उसके बाद विंडो और को अगें टाइप करना है और यहां पर लिखना है आपको ट्री यह लास्ट वाली यह जो आप लिख रहे हैं ट्री इससे आप आपने laptop को बूस्ट की स्वीड देशकते मिन्स आपका laptop within second work करेगा तो हम एंटर करते हैं यह आपका laptop बूस्ट हो रहा है मिन्स आपके laptop को speed speed बढ़ रही है processing बढ़ रही है आप अपने laptop की speed को एकदम बूस्ट की तरह करेंगे मिन्स आप किसी भी चीज़ को open करेंगे तो वीडियो पसना है तो लाइक करिएगा चैनल सब्सक्काइब करिएगा थैंक्स फ़र वाचिए